अभी हमें अपनी बेटी को बचाने के लिए बस उसी Injection की ज़रूरत है। ये वक्त हमारे पूरे परिवार के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। हैं जो छोटे से छोटा कंट्रीब्यूशन कर सकता है, प्लीज़ मेरी बच्चे के लिए कीजिए।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं India Time 24 News. आज हमारे साथ स्टूडियो में एक ऐसा परिवार मौजूद है जो अपनी 11 महीने की बेटी की ज़िंदगी के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है। दरअसल इनकी बेटी एक गंभीर बीमारी से जूझ रही है, जिसके इलाज के लिए एक Injection इंपोर्ट होना है यूएस से, जिसका टोटल खर्चा 17 करोड़ रुपए है और भारतीय Doctors ने इन्हें crowdfunding करने की सलाह दी है। मेरे साथ खुद स्टूडियो में मौजूद हैं इस बच्ची की माँ और पिता। अपना नाम एक बार बताइए।
मेरा नाम Neha है।
Neha जी, क्या भी, क्या प्रॉब्लम है बेटी को और क्या कहना चाहेंगे आज जो लोग आपको देख रहे हैं उनको?
कुमुद एक रेयर जेनेटिक Disorder से पीड़ित है जिसका नाम S M A type one है। इसमें बेसिकली बॉडी की सारी मसल्स बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं और वीकनेस की वजह एक ही जगह रुकी नहीं रहती, मतलब वो कंटिन्यूसली डिग्रेड होती रहती है, जिस वजह से बच्चा खुद बैठ नहीं पाता, उठ नहीं पाता, करवटें नहीं बदल सकता, उसे स्वैलोइंग, उसे ब्रीदिंग, सांस लेने में सब में बहुत दिक्कत आती है।
तो क्या सजेस्ट किया है आपको Doctors ने, क्या सजेस्ट किया है?
हम लोगों ने इसको AIIMS में दिखाया है और उन्होंने हमें बोला है इसका अभी फ़िलहाल जो है वो एक ट्रीटमेंट है जिसमें साढ़े सत्रह करोड़ का एक Injection लगता है जो यूएस से इंपोर्ट कराना पड़ता है। वहाँ की एक कंपनी है नोवार्टिस जो इस Injection को बनाती है। तो अभी हमें अपनी बेटी को बचाने के लिए बस उसी Injection की ज़रूरत है।
तो जो लोग आपको देख रहे हैं उनसे क्या अपील करना चाहते हैं आप?
जो भी लोग हमें देख रहे हैं उनसे हाथ जोड़कर विनती करती हूँ, प्लीज़ एक माँ के भरोसे को टूटने मत दीजिएगा, प्लीज़ हमारी मदद कीजिए।
ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, अगर लाखों की बात होती तो भी समझ आता कि बहुत बड़ा चैलेंज है। किस दौर से आप गुजर रहे हैं और क्या उम्मीद कर रहे हैं?
ये वक्त हमारे पूरे परिवार के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, पर अपनी बेटी के लिए मुझे कुछ भी करना पड़े मैं उसके लिए तैयार हूँ और हम सब लोग इसके लिए फ़ाइट कर रहे हैं। प्लीज़ इसमें हम लोगों का साथ दीजिए।
कोई समय सीमा आपको दी गई है कि इतने समय तक ही करवाना है?
एक्चुअली ये Injection जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी लगवाना ज़रूरी होता है, क्योंकि ये प्रोग्रेसिव होता है, तो हमें, हम जितना जल्दी ये अमाउंट अचीव कर पाएँ उतना अच्छा होगा।
तो जिस दौर से ये गुज़र रहे हैं आप उसका शायद अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। जब घर में एक छोटी सी मासूम बीमार हो तो सोच सकते हैं कि परिवार की हालत क्या होगी। बेटी के पिता भी हमारे साथ हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम रजनीकांत है और
रजनीकांत जी, आ, क्या कहना चाहेंगे, किस दौर से आप गुजर रहे हैं और जो लोग आपको देख रहे हैं क्या अपील करना चाहेंगे?
मेरी लोगों से अपील है कि हमारे जितना ज़्यादा सपोर्ट कर सकते हैं, आपके सपोर्ट और आपके आपकी हेल्प की ज़रूरत है। अभी इस समय हम लोगों को समझ नहीं आता कि हम लोग क्या करें, क्योंकि हमें धीरे धीरे जो जिसका ट्रीटमेंट हमारी बच्ची को चाहिए उस Injection की कीमत बहुत ज़्यादा है और हम लोग लोगों से अपील करते हैं कि हमें जितना हो सके आप मदद कीजिए, जिससे कि हमारी बच्ची की जीवन बच सके और हम आगे अच्छे जीवन अपना जी सकें।
और आपको बता दें कि इस मुश्किल समय में Sonusood जो फिल्म एक्टर हैं, उन्होंने खुद देश से अपील की है कि इस परिवार की मदद की जाए और ये काफ़ी समय से हमें भी अप्रोच कर रहे थे और आज हमें हमने आप इन्हें अपने स्टूडियो में बुलाया है। रजनीकांत जी, ये बताइए कितना अभी तक फंडिंग इकट्ठा हो चुका है और कितने की और ज़रूरत है?
अभी हम लोगों ने crowdfunding का हमें बताया गया था Doctors ने, हम जितनी हमने ऑर्गेनाइजेशन से Help मांगी। india में अभी एक ही इसकी एनजीओ है जिसका नाम है क्योर india एसएमए। उन्होंने हमारी जो कॉल है और ईमेल्स है उनका कोई रिप्लाई किया नहीं है अब तक और वो आगे आए ही नहीं है हमारी Help करने के लिए। बाकी हमने जो चैनल्स को अप्रोच किया है जैसे National Organisation of Rare Desease और बाकी भी जितना भी है, बट उन सबने हमें यही सजेस्ट किया है कि आप crowdfunding के लिए जाइए क्योंकि इसका ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा है और वो हमारी Help नहीं कर पाएंगे। तो अभी हमने दो ऐसी प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें क्या कहते हैं, एक का नाम है इम्पैक्ट गुरु, दूसरे का नाम है चैरिटिज़म। तो उनकी सहायता से हमने अभी आठ लाख रुपए इकट्ठा कर चुके हैं। तो अभी लोगों से
आठ लाख इकट्ठा हुए हैं, सत्रह करोड़ आपको लग रहा है कि बहुत बड़ा चैलेंज है और लग रहा है आप कर पाएंगे?
ये हमारे लिए बहुत बड़ा ही चैलेंज है क्योंकि अभी जिस तरीके से हम लोग लोगों के पास जा रहे हैं, अभी हमारा फ्रेंड सर्कल ही हमें बस सपोर्ट कर पा रहा है, तो हम उतना मास पॉपुलेशन को अब टारगेट और अप्रोच नहीं कर पा रहे जिससे हमें लोग हमारी इस कॉज के साथ जुड़े। और लोग क्या कहते हैं, हमें जब जब जिनको पता चलता है वो हमारी सहायता करते हैं। तो अभी india में इसकी बहुत अवेयरनेस की भी कमी है इस बीमारी की, क्योंकि ये रेयर जेनेटिक Disorder है, तो इसीलिए क्या कहते हैं अभी
गवर्नमेंट की तरफ से कोई गवर्नमेंट की तरफ से Help की गई है अभी तक?
गवर्नमेंट की तरफ से एज सच इसका कोई ट्रीटमेंट जो है वो अप्रूव नहीं है। AIIMS भी क्या कहते हैं जो इसका ट्रीटमेंट बताता है वो एक इसका जो डोज है दूस जिसका नाम है रिस्डिफ्लैम, वो गवर्नमेंट से इंडियन गवर्नमेंट ने अप्रूव किया हुआ है। बाकी जो Injection है उन्होंने उसका बस प्रॉमिसिंग रिजल्ट है इसलिए, बट वो इम्पोर्ट ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड में करने की Help कराते हैं।
तो गवर्नमेंट के थ्रू तो बस वही है कि हम लोग जब AIIMS में हमने पहले उनको बेबी को दिखाया तो उन्होंने हमें रेफ़र कर दिया था ग्लो जो इनका जी मैप प्रोग्राम करके है। उसके बाद हमने बेबी को रजिस्टर किया वहाँ पे तो उन्होंने बोला कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड में वहाँ पे चिट फंड के हिसाब से बच्चों का नंबर आता है तो उसके लिए अगर आप लकी हुए तो आपका नंबर आ जाएगा तो अगर उसमें नहीं हो पाया तो फिर आपको खुद से भी ट्राई करिए आप अपना crowdfunding या पैसा करने की और बाकी उनके जितना हो सकता है वो होगा।
तो हमारी भी India Time 24 News की आप सभी से अपील है कि जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि आपकी मदद सिर्फ पैसों से ही हो। अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, वो भी एक मानवता की मिसाल होगी, वो भी एक मदद होगी। और आप और मदद करने के लिए कोई बड़ी चीज़ नहीं चाहिए, सिर्फ एक जज्बा होना चाहिए। और आप, हो सकता है आपका एक छोटा सा प्रयास, आपकी एक छोटी सी मदद इस मासूम को एक नई ज़िंदगी दे सके। अ, Neha जी, अ, कोई आखिरी अपील, कोई मैसेज आप देना चाहें लोगों को?
बस मेरी आपसे हाथ जोड़कर यही विनती है कि चाहे आपसे सौ रुपये हों, क्योंकि अगर हम लोग साथ में मिलकर करेंगे, अगर एक लाख लोग भी सौ रुपये करते हैं तो भी हमारा एक करोड़ बनता है। तो बस यही अपील है कि प्लीज़ जो भी आप कर सकते हैं, जो छोटे से छोटा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, प्लीज़ मेरी बच्चे के लिए कीजिए। I request
तो अ, आपको बता दें कि काफ़ी समय से ये India Time 24 News को अप्रोच कर रहे थे, काफ़ी दिनों के बाद हमने इनको बुलाया है पूरा वेरीफाई करने के बाद, और इनका नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, इनका नंबर हम आपको बताएंगे भी। जो भी आपसे मदद बन सकती है आप इनसे बात कीजिए, इन्हें कॉल कीजिए, और जब पूरी तरह से आपको यकीन हो जाए कि प्रॉब्लम जेन्युइन है तो इनकी आप मदद कीजिए, क्योंकि इस वक्त में आ, साइबर crime भी, साइबर फ्रॉड भी काफ़ी चल रहा है, तो सजग रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन बावजूद इसके आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं। एक बार नंबर अपना बता दीजिए एक बार।
nine five double nine zero six three seven double six, ये मेरा पर्सनल नंबर है।
तो ये नंबर जो इन्होंने बताया है स्क्रीन पर भी हम लोग चला रहे हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और इस परिवार की मदद कीजिए। आपकी एक छोटी सी मदद इस मासूम को एक नई ज़िंदगी दे सकती है। कैमरा जर्नलिस्ट दुष्यंत के साथ Praveen, India Time 24 News.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।